हेलो फ्रेंड्स, मैं Heena Kumawat Film Window पर Bigg Boss का Review लेकर आई हूँ। आखिरकार सिड और शहनाज यानी sidnaaz जो है एक हो ही गए। दो दिन की कोशिशों के बाद सना जो है अपनी मस्ती के बाद हाथ पैर दबाकर जो है किसी ना किसी तरह से सिद्धार्थ को मनाने में कामयाब हो ही गई। हमने देखा कि कैसे विकास गुप्ता के साथ साथ आरती ने भी सिद्धार्थ को बोला कि तू मान जा, वो कब से दो दिन से तुझे मनाने में लगी हुई है। लेकिन सिद्धार्थ की जो हरकतें थी और जिस तरह से वो बता रहे थे और मुझे भी लग रहा था कि वो बिल्कुल जो है सना से इस बार तो मानने वाले नहीं हैं, लेकिन आखिरकार ऐसा नहीं हुआ। सना जो है वो प-, अ, सिद्धार्थ को मनाने में कामयाब हो ही गई। अ, सिद्धार्थ की तबीयत बहुत ख़राब थी, उनको रात को नींद नहीं आ रही थी, हाथ पैरों में दर्द हो रहा था। तो सना ने जो है तीन चार बार उठकर जो है सिद्धार्थ के हाथ पैर दबाए और उनको कंफर्टेबल महसूस कराने की कोशिश की। यहाँ तक कि आसिम भी आए, जब वो ये देख रहे थे कि सना सो नहीं पा रही है क्योंकि सिद्धार्थ की तबीयत ठीक नहीं है, तो आसिम ने भी आकर जो है हेल्प की और सिद्धार्थ के पैरों पर चढ़े को चढ़े कर और उनको पैर दबा रहे थे। तो जाहिर सी बात है कि आसिम को भी लगा कि अगर उनके दोस्त तकलीफ में हैं तो उन्हें जाकर हेल्प करनी चाहिए। और जब सिद्धार्थ को फिर ये रियलाइज़ हुआ कि शहनाज वाकई में उनकी केयर करती है, तो सिद्धार्थ के पास और कोई चारा नहीं था और वो आखिरकार जो है सना से मान ही गए और दोनों फिर से एक हो गए। फिर जो है सिद्धार्थ ने जाके सना को बोला कि मैं जो भी करता हूँ तो मेरी बातों से हर्ट हो जाती हो, तो चलो आज से जो तुम बोलोगी मैं वही करूँगा। तो वो मैं बैठ जाऊँ, मैं पैर ऊपर रख लूँ, ऐसी छोटी-छोटी बातें भी सना से पूछ कर कर रहे थे। यानी वो सना को ये जताना चाह रहे थे कि देखो मैं तुम्हारे हाथ की कठपुतली बन चुका हूँ, अब जो है जो तुम कहोगी मैं वही करूँगा। हालांकि जब सना ने सिद्धार्थ के पास आकर बोला कि मेरी लॉयल्टी तुम्हारे पास है, तो जो सिद्धार्थ जितनी जोर से हंसे हैं और ये हंसी ये बता रही थी कि अब तुम जो है लॉयल और लॉयल्टी की बातें मत करो, तुम्हें जो करना है वो करो, क्योंकि सिद्धार्थ की एक्सपेक्टेशन इन्हीं सब बातों से बढ़ जाती है सना के। सना फ्लिप मारती है कभी इधर तो कभी उधर, ये सभी को पता है। लेकिन जब वो जाके सिद्धार्थ के पास झूठी बातें करती है और बाद में सभी के सामने पारस के लिए अपने प्यार का इजहार करती है, तो मुझे लगता है यही सब बातें जो है सिद्धार्थ को पसंद नहीं आती है। तो जब सना ने आके सिद्धार्थ को कहा कि तुम, मैं तुम्हारे लिए लॉयल हूँ, तो सिद्धार्थ जोर जोर से हंसने लगे। लेकिन एक तरफ जहाँ सिद्धार्थ और शहनाज एक हो गए हैं, वहीं हम देखेंगे सिद्धार्थ और आसिम का कल झगड़ा होगा। यानी कि दोनों कभी दोस्ती, कभी उनकी जो दुश्मनी या फिर जो झगड़ा होता है वही देखने को मिलेगा। आसिम जो है सभी को टास्क दे रहे हैं और उनको शायद कहा गया है कि तुम कुछ भी दंड दे सकते हो। तो वो जो है, अ, सिद्धार्थ को कहते हैं कि तू अब गेम के लिए तैयार है, मुझे नहीं लगता कि तू बीमार है। और इसी बात से जो है दोनों के बीच में, अ, किसी ना किसी तरह से झगड़ा शुरू होगा और उसके बाद आसिम उन्हें बोलते हुए नजर आएंगे कि तू काम का नहीं है, तू जस्ट बस मुंह खोलता है और तेरी औकात दिख जाती है। इस सब तरह की बातें होंगी। और साथ ही हम कल देखेंगे कि रश्मि और सिद्धार्थ के बीच में भी बहुत सारी जो है बातें होंगी और एक दूसरे को जो है बहुत सारे ऐसे शब्द बोलेंगे। रश्मि बोलेगी कि अगर खाना बनाने वाली नौकरानी होती है या फिर उसको कायर बोलती हुई नजर आ रही हैं और एक दो गालियां भी दे रही हैं। और उसके बाद जो है सिद्धार्थ भी कह रहे हैं रश्मि को कुछ और रश्मि कहती है मैं तेरी सच्चाई सामने ले आऊंगी। तो जाहिर सी बात है कि इन दोनों के बीच का जो राज है वो अभी भी लोगों के सामने तो नहीं आया है, लेकिन उसके बाद अरहान की एंट्री के बाद है रश्मि का पूरा एंगल जो है वो बदल गया था। लेकिन उससे पहले जो है सिद्धार्थ और रश्मि के जो राज की बात है वो हमेशा की जाती थी, लेकिन ये राज क्या है आज तक किसी को पता नहीं चला। लेकिन रश्मि जो है कल उसी राज को खोलने की धमकी देती हुई नजर आएगी। मैं राज की बात कर रही हूँ तो मैं बता देती हूँ कि रश्मि अरहान और उनके घर की चाबी का भी कुछ राज है, क्योंकि सलमान खान ने वीकेंड का वार में आकर कहा था कि उनके घर पे शायद अरहान के, उनके यानी कि रश्मि देसाई के घर पे जब वो नहीं है तो उनकी गैर मौजूद मौजूदगी में अरहान के घर वाले आकर रहने लगे हैं। लेकिन रश्मि ने खुलासा किया कि वो एक चाबी अरहान को देकर आई है, एक अपनी मैनेजर को देकर आई है। वहीं अरहान कहता है कि राहुल के पास भी चाबी है। तो मुझे लगता है कि रश्मि, अरहान, राहुल और चाबी का जो ये रहस्य है, राज है, वो धीरे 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 खुलता हुआ नजर आएगा और रश्मि की ये गलतफहमी दूर होने वाली है कि अरहान की वजह से अरहान को जो चाबी दी है उसका फ़ायदा जो है अरहान ने उठाया है। शायद रश्मि को आगे चलकर ये समझ में आएगा कि चाबी जो है किसी तीसरे ऐसे बंदे के पास है। वहीं जो है वो पर्सनल बातें जब चाबी का जिक्र हो रहा था आसिम, अरहान और रश्मि के बीच में, तभी रश्मि देसाई अपनी पर्सनल यानी फैमिली की बातें करती हुई नजर आई और वो इस बात का कुछ जिक्र कर रही थी कि जब मैं बैंकरप्ट हो गई थी तब ये घर लिया था, तो पर्सनल के हिसाब से शायद उनका इशारा अपनी फैमिली की तरफ था, मुझसे पेपर साइन करा लेना चाहते थे कि यानी कि शायद घर अपने नाम करा लेना चाहते थे। ऐसी कुछ बातों की तरफ इशारा करती हुई रश्मि देसाई नजर आई, लेकिन साफ कुछ भी नहीं है क्योंकि रश्मि देसाई, अरहान और आसिम के बीच में ये सारी जो है विस्परिंग हो रही थी, खुसफुसाहट हो रही थी, तो कुछ भी क्लियर नहीं है, इशारों इशारों में भी कुछ बातें हो रही थी। तो जाहिर सी बात है कि इनके बीच का जो ये चाबी का राज है वो जल्दी सुलझने वाला है। अब मैं बात करूंगी कैप्टन आसिम की। मुझे लगता है सना से ज़्यादा विकास गुप्ता का भी हाथ है आसिम को कैप्टन बनाने में। विकास को ऐसे ही मास्टरमाइंड नहीं कहा जाता। उनको कार का ड्राइवर बनने का मौका मिला था जो कि कैप्टनसी टास्क था। उन्होंने मधुरिमा को बैठाने का प्रॉमिस किया, बैठाया अरहान को जो उनकी लिस्ट में प्रायोरिटी में भी नहीं था। और आखिर में जब चार कार में से दो ही कार रह गई थी, सना की जिसमें आसिम थे, विकास की जिसमें अरहान थे, तो उन्होंने जो है गाड़ी का ड्राइवर बनने से मना कर दिया, गाड़ी चलाने से मना कर दिया और मधुरिमा की जगह अरहान को बिठाकर उन्होंने रश्मि देसाई से ये प्रॉमिस ले लिया कि भले ही कुछ भी हो जाए लेकिन तुम मधुरिमा को अगले दो हफ्तों तक सपोर्ट करती रहोगी। और उन्होंने मधुरिमा से, हालांकि मैं बहुत अच्छे से सुन नहीं पाई, लेकिन शायद वो मधुरिमा से यही बात कर रहे थे कि वो सिर्फ दो हफ्ते के लिए आए थे, यानी विकास सिर्फ दो हफ्ते के लिए आए थे, अब वो चले जाएंगे, इस तरह की कुछ बातें वो कर रहे थे। लेकिन इस हफ्ते जो है उन्हें इम्यूनिटी मिली हुई है क्योंकि वो कैप्टन थे और जो है अब आसिम कैप्टन है, तो अब वो आसिम जो है बिल्कुल नहीं निकल सकते नॉमिनेशन टास्क में, अब वो बाहर नहीं जा सकते हैं। लेकिन आ, विकास ने जो है अपना गेम खेल दिया, रश्मि देसाई को मधुरिमा के लिए खड़ा किया और जो है अरहान को अपने साथ ले लिया जिसका कोई भी वो नहीं था। अरहान को जब पता चला था कि कैप्टन है तो शेफाली बग्गा के पीछे लगे हुए नजर आए, यहाँ तक कि वो विकास गुप्ता बाथरूम में नहा रहे तो बाहर जाकर उन्होंने कोशिशें की कि वो विकास गुप्ता को मना ले कि कैप्टनसी टास्क में वो उन्हें अपनी गाड़ी में बिठा ले, क्योंकि अरहान जो है अभी इस गेम में टिकना चाहते हैं, रहना चाहते हैं। लेकिन इन सब के बावजूद जो है विकास गुप्ता को ये लास्ट में लगा, लास्ट राउंड में, कि अरहान जो है कैप्टन बनने के लायक नहीं है और उन्होंने आसिम के लिए अपना सपोर्ट दिखाया। तो ऐसे में जो है अरहान कैप्टन नहीं बन पाए और अरहान जो है इस बात को लेकर काफ़ी नाराज़ हो गए विकास गुप्ता के और उन्हें बहुत सारी बातें उन दोनों के बीच में आपस में बहुत सारा झगड़ा हुआ। अब मैं बात करूंगी सना और माहिरा की। माहिरा और सना के बीच में हमने स्टार्टिंग में देखा बहुत अच्छी दोस्ती चल रही थी। आ, सना जो है माहिरा से बता रही थी अपने जो सिद्धार्थ के बीच के रिश्तों की बात है, माहिरा उन्हें समझा रही थी कि तुम उनको प्यार जताओ, लेकिन हम देखेंगे कि कल जो है माहिरा खुलेआम पारस के लिए अपने प्यार का इजहार करेंगी और सना को बोलेंगी कि अब मैं तुझे कहती हूँ कि तू इससे दूर रहना, इससे यानी पारस से। यानी माहिरा अब बिल्कुल बर्दाश्त नहीं करने वाली कि सना आ आकर बार बार पारस के लिए अपना प्यार जताए। वहीं जो है आज सिद्धार्थ ने मजाक मजाक में माहिरा और आसिम को जोड़ने की कोशिश की और इसमें जो है साथ दिया पारस ने। काफ़ी क्यूट मोमेंट थे। स्मोकिंग रूम में पारस और आसिम दोनों ही अंदर थे। आ, मुझे ऐसा लगा कि आसिम भी अंदर होंगे क्योंकि जिस तरह की बातें सिद्धार्थ कर रहे थे इशारा करते हुए, लेकिन पारस अंदर थे ही और वो माहिरा को कह रहे थे कि पारस ने कैप्टनसी का त्याग कर दिया और आसिम को आगे इसलिए किया माहिरा क्योंकि तुम्हारी ज़िंदगी सेट हो सके। वहीं जो है आसिम कैप्टन का जब डिक्लेयर हो गया तो वो माहिरा को आके बोले कि चलो आज हम दोनों मिलके अपने अपनी वाली कश्मीरी स्टाइल बनाएं। तो सिद्धार्थ हंसने लग गए पारस के साथ कि अपनी वाली क्या होता है। और वहीं जब केक कटा तो आसिम केक खिलाने के लिए माहिरा के माहिरा सिद्धार्थ और पारस तीनों को आए और तीनों को अपने हाथों से केक खिलाया। लेकिन पारस ने बोला कि क्या सिर्फ वो तुझे और मुझे खिलाने के लिए, तुझे और मुझे यानी मुझे पारस को और सिद्धार्थ को खिलाने के लिए आता, दरअसल वो माहिरा को खिलाने के लिए आया था केक। यानी कि ये लोग मजाक मजाक में दोनों ही जम्मू से हैं और इनकी जो है सेटिंग करने में लगे हुए हैं और टांग खिंचाई करने में लगे हुए हैं। तो आज हमने देखा कि घर के अंदर कहीं ना कहीं जहाँ से शहनाज जो है अपनी मस्तियों से थोड़ा बहुत चुलबुलापन घर में लेकर आई, वहीं सिद्धार्थ ने भी माहिरा की टांग खिंचाई की। लेकिन लड़ाई झगड़े तो हैं इस घर में चलते ही रहते हैं। तो आपको क्या लगता है कि आसिफ के कैप्टन बनने के बाद आप कितने खुश हैं? आपको क्या लगता है कि रश्मि और अरहान के और रश्मि देसाई के घर की जो चाबी का राज है वो क्या है? और आपको क्या लगता है कि इस हफ्ते घर से कौन नॉमिनेट होगा? आप ज़रूर कमेंट कीजिएगा, लेकिन कमेंट करने से पहले चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।